नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Pyali, मैं हूं श्रुति श्रीवास्तव। जब 26 जनवरी करीब है, देश के गौरव सैन्य ताकत की झांकी दुनिया देखेगी, तो उससे पहले मोदी सरकार के फैसले को लेकर देश भर में बहस छिड़ गई है। शहीदों की विरासत का क्या किसी में विलय हो सकता है? परंपरा को मॉडर्नाइजेशन के नाम पर बदला जा सकता है क्या? ये तमाम सवाल पूछे जाने लगे हैं। तो आखिर india gate पर जलने वाली अमर जवान ज्योति को लेकर ऐसा क्या तय किया गया सरकार ने कि तकरार बढ़ गई, और आज हम सब आपको यही बताने जा रहे हैं। विवाद और बहस की शुरुआत हुई सरकार के एक ऐलान के साथ, जिसमें यह कहा गया कि करीब पांच दशक से दिल्ली के india gate पर जल रही अमर जवान ज्योति का war memorial में जल रही मशाल में विलय कर दिया जाएगा। और अगर आप india gate गए हो या फिर तस्वीरों में देखा होगा कि india gate के पास चार पिलर पर एक छतरी बनी हुई है जो खाली है, वहीं पर, जी हां, वहीं पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगाई जाएगी। बता दें कि जब india gate बनकर तैयार हुआ था तब इसके सामने जॉर्ज पंचम की एक मूर्ति लगी हुई थी। इसे बाद में ब्रिटिश राज के समय की अन्य मूर्तियों के साथ कोरोनेशन पार्क में स्थापित कर दिया गया। यह 1960 के दशक तक यहां लगी थी और 1968 में इसे हटाया गया था। अब जॉर्ज पंचम की मूर्ति की जगह प्रतीक के रूप में केवल एक छतरी भर रह गई है, जहां अब नेताजी की फोटो लगाई जाएगी। congress ने आरोप लगाया है कि मोदी सरकार इतिहास को बदलने की कोशिश कर रही है। वहीं केंद्र सरकार ने विपक्ष के आरोप को बेबुनियाद बताया है। पूरी कहानी हम आपको समझाएंगे। हम आपको Amar Jawan Jyoti, India Gate, war memorial और इस फैसले के बारे में भी एक एक बातें बताएंगे। लेकिन अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी जरूर करिए। तो सबसे पहले इस विवाद के बाद पीएम मोदी के ट्वीट को देखिए। पीएम ने जिसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में india gate पर ग्रेनाइट की बनी उनकी भव्य मूर्ति प्रतिष्ठित की जाएगी। ये प्रयास उनके लिए भारत की कृतज्ञता का एक प्रतीक होगा। उन्होंने एक अन्य ट्वीट में कहा कि जब तक उनकी मूर्ति पूरी नहीं होती है तब तक उस जगह पर एक होलोग्राम से बनी मूर्ति रहेगी, जिसका अनावरण 23 जनवरी को नेताजी की जयंती पर प्रधानमंत्री करेंगे। प्रधानमंत्री ने अपनी पोस्ट में जिस तस्वीर को पोस्ट किया है उसमें नेताजी की मूर्ति india gate के पास बनी एक छतरी के नीचे लगी दिखती है। india gate पर स्थित इस छतरी के नीचे पहले कुछ नहीं था।
अमर जवान ज्योति दरअसल हमारी एक विरासत है, हमारी एक गौरवशाली सैन्य परंपरा की एक धरोहर है। और जब इस धरोहर को एक जगह से उठाकर के दूसरे जगह शिफ्ट करने की बात आती है तो पहली नजर में गुस्सा जरूर आता है, और वो इस, इसलिए आता है क्योंकि धरोहरें, विरासतें, ये सब चीजें बदली नहीं जाती हैं। ये पुरानी भले होती रहती हैं, ये आपको आपका अतीत याद दिलाती हैं और उस अतीत से आपको सीखने के लिए उकसाती रहती हैं। आप कितने भी तर्क दे लें कि इसको दूसरी जगह पे ले जाया जा रहा है, इसको एक बड़ी मशाल के साथ मिलाया जा रहा है, ये सब तर्क बेमानी हो जाते हैं। हकीकत ये है कि हम इतिहास के को बदल नहीं सकते हैं और इतिहास में जो भी हमारे ताकतवर सूरमा रहे हैं, जिनके नाम भी हमको नहीं पता है, और ये सूरमा कोई और नहीं, आपकी सेना के सैनिक थे, इन सैनिकों के नाम को आप अगर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करेंगे तो उसके मायने भी बदल जाते हैं।
सबसे पहले आपको दिल्ली के india gate के बारे में जानना चाहिए, जहां ये अमर जवान ज्योति जल रही है। india gate का निर्माण अंग्रेजों ने करवाया था। इसे ब्रिटिश सरकार ने 1914 से 1921 के बीच जान गंवाने वाले ब्रिटिश भारतीय सेना के सैनिकों की याद में बनाया गया था। दरअसल 1914 से 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध में और 1919 में तीसरे एंग्लो अफगान युद्ध में 80,000 से ज्यादा भारतीय सैनिक शहीद हुए थे। इन्हें भी श्रद्धांजलि देने के लिए बनाया गया था।
india gate को एडविन लुटियन ने डिजाइन किया था। इसकी आधारशिला 10 फरवरी 1921 को रखी गई थी। ये 10 साल में बनकर तैयार हुआ था। 12 फरवरी 1931 को तत्कालीन वाइसरॉय लॉर्ड इरविन ने india gate का उद्घाटन किया था। दिसंबर 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। ये युद्ध 3 से 16 दिसंबर तक चला था। इस युद्ध में पाकिस्तान को घुटने टेकने पड़े थे। हालांकि इसमें कई भारतीय जवान भी शहीद हुए थे। 1971 के युद्ध में भारतीय सेना के 3843 जवान शहीद हुए थे। इन्हीं शहीदों की याद में अमर, अमर जवान ज्योति जलाने का फैसला हुआ। इसके बाद india gate के नीचे एक काले रंग का स्मारक बनाया गया जिस पर अमर जवान लिखा गया। इस पर L one A one self loading rifles भी रखी गई। इसी राइफल पर एक सैनिक हेलमेट भी लगा है। इस स्मारक का उद्घाटन 26 जनवरी 1972 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया था। स्मारक में एक ज्योति भी जल रही है। 2006 तक इस ज्योति को जलाने के लिए एलपीजी का इस्तेमाल होता था, लेकिन बाद में इसमें सीएनजी का इस्तेमाल होने लगा। अब ये ज्योति National War Memorial में जलाई जाएगी। राष्ट्रीय युद्ध राष्ट्रीय युद्ध स्मारक या national war memorial India Gate के दूसरी तरफ केवल 400 मीटर की दूरी पर स्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 फरवरी 2019 को राष्ट्रीय युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया था, जहां 25,942 सैनिकों के नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखे गए। इस युद्ध स्मारक में 1947 से 48 के युद्ध से लेकर गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ संघर्ष तक शहीद हुए सैनिकों के नाम अंकित हैं। इनमें आतंकवादी विरोधी अभियान में जान गंवाने वाले सैनिकों के नाम भी हैं। सशस्त्र सेनाओं के सैनिकों की शहादत पर इससे पहले कोई राष्ट्रीय स्मारक नहीं था। अब आप समझ गए होंगे कि india gate, अमर जवान ज्योति और war memorial में क्या फर्क है, और आप समझ ये भी गए होंगे कि congress के विरोध की वजह आखिर क्या है। पर आज का सच यही है कि india gate पर जलने वाली अमर जवान ज्योति अब war memorial की मशाल में पूरे सैन्य रीति रिवाज के साथ मिल चुकी है। किसी और खबर के साथ आपके बीच आएंगे, देखते रहिए Khabar Pyali. नमस्कार। खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए अपने पसंदीदा चैनल Khabar Pyali को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।